नमस्कार जी बुजनस पर आपका स्वागत है आप देख रहे हैं पाव ब्रेक्पास्ट में हूं मान सीधवे हफ़ते का आखरी कारोबारी सत्र और पिछले तीन दिन के ट्रेडिंग सेशन से जो शांदार बढ़त है वो आज भी जारी रहे गिया नहीं देखना बेहत दिल्चस होगा चलिए आज की पारी की शुरुआत सीधा विदेशी बाजार के संकेतों को समझकर कर लेते विदेशी बाजार से संकेत जो हैं फिलहाल सुस्ती की तरफ ही इशारा कर रहे हैं बाराथ 275 के लेवल्स पर एस जिक निफ्टी फिलहाल कर रहा है ट्रेड तमाम एश्राई बाजार एक एकर आपको बता देते हैं होंग कॉंग के बाजार हल्की सी खरीदारी दिखा रहे हैं लेकिन निक्काई और शांगाई में लाल निशान के साथ ट्रेड देखने को मिल रहा है अमेरीकी बाजार के गर बात करें तो जब कल क्लोजिंग हुई तो अमेरीकी बाजार में बढ़हत देखने को मिली ते एक पुस्याती संको की तेजी डाउन ने दिखाई एस इनपी 500 और नास्टैक में भी खरीदारी के लेवल्स इंटाक्ष थे चलिए अब विदेशी बाजार के संकेतों को विस्तार से समझते हैं विदेशी बाजार के संकेत हमें बताने के लिए दिपानशू भंडारी हमारे साथ जुड़े हैं और साथ ही आप Zee Business के मैनेजिंग एडिटर अनिल सिंग्वी भी हमारे साथ जुड़ गया है तो जाधा दर करके positive news आ रही है कोई भी ऐसी news नहीं थी जिसकी वज़े से निवेशों की चिंताएं बढ़ें बलकि अगर आप देखे तो अमेरिका में जो record का run है वो चली रहा है बाजारों पर कोई असर नहीं पड़ा है अब जन्वरी में US Senate में इस पर वोटिंग होगी पर क्यूंकि वो Republican कंट्रोल है और वो Trump के impeachment के खिलाफ ही वोट करेंगे इसलिए कोई चिंता की बात नहीं है और निवेश कोई इस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं दे रहे है इसके अलावा अगर आप देखें तो यॉरोप में भी कल थोड़े मिले जोले संकेत आये वो सक्थ Brexit वार्निंग के बाद थोड़ा बाजार संबला वहाँ पर बैंक ऑफ इंग्लेंड की पॉलिसी थी उन्होंने दरो में कोई बदलाव नहीं करा है 0.75% पर मेंटेन करा है पर हां UK GDP आउटलुक के अनुमान को कम करा है हाला कि 0.2% से 0.1% यह करा है तो उसमें भी जादा बदलाव नहीं है पर थोड़ा sentimental negative जरूर इसको आप मान सकते है पर बाजारों का इस पर कोई असर नहीं पड़ा अगर कच्छे तेल की बात करें तो एक बार फिर से हो तीन महीने के उचसतर के करीब ही है अमरीका में एक भंडार गिरने के वज़े से सहारा जरूर मिल रहा है और इसलिए हाप देख रहे हैं कि 66 डॉलर या साड़े 66 डॉल में ही थोड़े दिनों से ट्रेड कर रहा है थोड़ा उपर नीचे हो रहा है पर वैसे कोई परशानी नहीं है तो कह सकते हैं कि मजबूत संकेत आ रहे हैं ग्लोबल मार्केट से बिल्कुल दिपांश शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और हमारे साथ जुड़ने के लिए अमेरिकी बाजार से संकेत हमारे हक में है तेजी के साथ कल क्लोजिंग दिखी एशियाई बाजार के संकेत जो हैं फिलहाल सुस्ती दिखा रहे हैं लेकिन दिन के चड़ते देखना होगा कि एशियाई बाजार भी अपने आपको संभाल की तेजी और करंसी की कमजोरी हमारे लिए चिंता का सबब बन सकती है लेकिन चली अब आगे बढ़ते और देख लेते हैं कि कल के कारूबारी सत्र में संस्थार निवेशकों ने क्या किया FIS कर रहे हैं कैश मार्किट में खरीदारी करीब 740 करोड की वहीं कैश मार्किट में DIS की तरफ से 490 करोड की बिकवाली देखने को मिल रही है और वाइदा बाजार में FIS की तरफ से करीब 4404 करोड की खरीदारी है तो कह सकते हैं कैश मार्किट और वायदा बाजार दोनों में ही FIS की तरफ से खरीदारी आते हुई दिख रही है लेकिन अब सीधा रुख करते हैं हमारे स्पेशल सेग्मेंट का जहां हम रोज बात करते हैं Zee Business के मैनेजिंग एडिटर अनिल सिंग भी से अनिल जी गुड मार्निंग ग्लोबल बाजार के संकेतों को आज कैसे समझें और पहली रणनी त्याज के लिए क्या होगी गुट मॉनी माश्टी जैसा कि डिपंच बता रहे हैं कि काफी बैटर है अमिरिका में जो टेजी हुई रिकॉर्ड हाई पर जाकर अमरीकी बाजार बंद हुए है वो काफी बैटरी ने कि उसके जितनी तेजी हुए है उम्मीद है कल बाजार बंद होने के वक्त नहीं थी बाज़ार को समझने आ रहा है और अच्छा रियक्शन दिया है एश्य बाज़ारों में स्विश्वाट हुई है लेकिन मुझे लगता है कि भारती बाज़ारों के लिए विदेशी बाज़ानों के इतने संकेर काफी है एजी करने के लिए तो मजबुत रहने चाहिए भारती बाज़ार बाज़ार का मार्केट है अब दो चीज है अगर बहुत गयाप से खुले तो हम उपरी स्टरों पर खुलते ही दिखवाली करेंगे और इसकी दो बड़ी वज़े है पहला तो है हाईर पूट को रेशो और बूसरा थोड़ा सा कट्चा तेल और रुपे का हाल कम करेंगे और इसकी वज़े हैं कि सेंटिमेंट और रट्रेल बहुत मजबूत है और साथ ही एफाई की तरह से खुलत बना रहे हैं तो चोड़ी बहुत प्रोफिट बुकिंग आ सकती है और उसकी दलत भी नहीं है जा तक बैंक निटी का कवाल है अब बैंक निटी पर आज मजबूत सपोर्ट का काम करेगा और इस रेंड में आने पर खरीदारी कमी चाहिए एक बार 32,330 की उपर ठीक है तो 32,435 की रेंड तक भी बैंक निटी फिर से जाने की पोशिश करपन साए बिलकुल अने जी साथ ही सेक्टर स्पेसिफिक काज कह इस रहां पर दियान रखना चाहिए जिनावट में खरीदारी करनी है मैटल में वह अभी ली है बरकरार मैटल खरीद नहीं चाहिए और स्पेसिशली में एल्यूमिनियूम श्टॉक्स आपके व्यूक्त लियाद से आपको खरीदे चाहिए यहां पर मुझे लगता है अभी वैसे जो सेफ है यहां खरीदारी करनी चाहिए बिल्कुल अनिल जी शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और हमाई सार जुडने के लिए तो 12,165 से 12,200 सपोर्ट जोन है निफ्टी के लिए और देखे 12,300 का उपरी स्तर भी देखने की संभावना फिलहाल देखने को मिल रह अच्छी है भारतिय बाजार के लिए शुरुबात करने के लिए बैंक निफ्टी 32,000 से 32,100 सपोर्ट जोन मानकर चलिए 32,400 से 32,500 के उपरी स्तर भी आज की सतर में देखने की संभावना है सेक्टर स्पैसिफ का आटो, आटो अंसिलरी, कल के ट्रेडिंग सेशन से ही बढ़त दिखा रहे हैं, आज भी आक्शन देखने की पूरी गुंज़ईश है और साथ ही मेट्रिल्स, विदेशी बाजार के संखेत का एक असर यहाँ पर भी पढ़ता हुआ दिख सकता है, पॉ उसका अचा आखरी दिन है, कल तक, अगर दूसरे दिन तक देखे तो किवल चोटर परसेंट जो इश्यू है वो भरता हुआ दिखा है, तो थोड़ा ठंडर रिस्पॉंस इस आईपियों को मिलता हुआ दिख रहा है, रीटिन लिवेशो को के लिए आज भारत पॉंड एट पर विचार कर सकती है, इसके चलते हैं काफी तीजी आ चुके स्टॉक पर, साथी बैंकिंग स्टॉक पर आज नज़र रखे क्योंकि तीस डिसमबर से आरबिया ओमो शुरू करेगी, आरबिया लिक्विडिटी बढ़ाने के लिए बॉंस खरीदेगा, करीब दस हजार करोर के बॉंस खरीदने की योजना इस OMO में आती हुए दिख रही है, साथी बजाज फिनांस, इस टॉक पर आप नज़र कीजे, कारवी डेटा मैनेजमेंट ने जो गिर्वी रखे शेयस थे, कारवी के वो खरीद लिए हैं, इन्वोक कर लिए, अपने नाम कर लिए और करीब 10 पसेंट का भिस्दा जो है, वो बजाज फिनांस का कारवी में आता हुआ दिख रहा है, और कंपनी को करीब साड़े 300 करोर रुपए का एक्स्पोजर है, जिसके रेकवरी के लिए कंपनी ने ये काम किया है, SPI, Bank of Aurora, PNB, सरकारी कंपनी आज फोकस में रहेंगी, जहां पर UTI, AMC ने IPO के लिए सेभी में अर्जी दे दिये, इसके चलते आज फोकस में रहेगा, NMDC ये स्टॉक पर नज़र रखे, क्योंकि जारखन में दो कोल ब्लॉक कंपनी को अलॉट होते हुए दिखे, एक रोहन कोल ब्लॉक है, जहां पर जो production capacity करीब 8 मिलियन टन प्रतियानम की बनते हुए दिखे, और साथ ही तो किशुर्द नॉर्थ कोल ब्लॉक भी इनको अलॉट होता हुए दिखा है, यहां पर भी जो capacity करीब सवा 2 मिलियन टन प्रतियानम पर बनते हुए दिखे है, Max Ventures and Industries इस पर नज़र कीजे, जहां पर प्रमोटर अनलजित सिंग ने अपनी जो हिस्सेदारी है वो बढ़ा दी है, करीब 0.08% से अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है, और राइट्स इस पर भी नज़र एक जहां पर 27 डिसेंबर को कमपनी की बोर्ट की बैठक होने वाली है, और यहां पर भी आप देखे जो बैठक में डिविडेंट पर विचार होतावा दिख सकता है, इसके चलते आज ये स्टॉक भी नज़र में रहेगा. स्टॉक ने दिखाई है, 383, 383 के लक्ष को ध्यान में रखें, 366, 366 का यहां पर एक स्टॉप लॉस लगाएगा, खरीदारी का मन बना कर आप चल सकते हैं. इसके लावा, IFB Industries, यहां पर भी Axis Securities का मानना है कि खरीदारी का मन बनाया जा सकता है, 680 पहले लक्ष ध्यान में रखें, 690 दूसरा लक्ष, 651 का एक स्टॉप लॉस लगाईए, खरीदारी कीजेगा. चॉइस ब्रोकिंग का मनना है कि श्रीराम चांस्पोर्ट फिनांस में, फ्यूचर्ज में आप खरीदारी करके चल सकते हैं, 1174 के लक्ष को यहां पर ध्यान में रखा जाए, और यहां पर 1107 का एक स्टॉप लॉस आपको लगाना होगा. वही हमारे खाश रोबाजा राज और कल में ट्रेड स्विफ्ट ब्रोकिंग के संदीप जैन ने भी इंट्राडे और पॉजिशनल बेजस पर अपनी कॉल्स दी हैं. आईए जानते हैं कौन सी हैं वो कॉल्स. जो इंट्राडे पिक है वो भी मैंने अशोक लेलेंड उतारा है और इंट्राडे में मुझे ऐसा लगता है कि जो स्क्रैपेज पॉलिसी और यह सब का कोई भी अगर राउंसमेंट आता है तो सेटनली यह स्टॉक बहुत बड़ा बेनिफिशरी है तो इसलिए 81 के लगबग भी चल रहा है 84-85 का टारगेट के लिए और 79-50 का स्टॉप लोस लगाए यह इंट्राडे पिक है और दूसरा आटो इंसलेरी स्टॉक है रिको आटो जो कि मैंने पोजिशनल के तोर पे उतारने की वो किया है और 48 के लगबग मार्केट प्राइस है आज की जो क्लोजिंग ह और मुझे ऐसा लगता 54 के टारगेट के लिए काम करना चीए और 45 का स्टॉप लोस लगाए और आपको बता दे बाजार आज और कल में आपको मिलता है बाजार के दिन भर का एक्शन और अगले कालुपारी सत्र में क्या हो आपकी स्ट्राटेजी ये भी बताने की कोश इस पर एक्सपर्ट देते हैं सला तो कमाना है मुनाफ़ा तो सोमवार से शुक्रवार शाम साथ बच कर 26 मिनट पर जी बिजनस के साथ जुड़ना ना भूले और आब बाजार में कहां हो सकती आपकी कमाई इस पर रननीती समझ लेते हैं रनीती बतानी के हमारे साथ जुड अगर आप देखें तो काफी जो जी संटी राली दिखी है उसमें काफी अच्छे लॉंग पोजेशन्स बन रहे हैं और ऑप्शिन्स फ्रांट में भी आप देखिए तो जो उपर के कॉल है 12,400-12,500 काफी अक्तिव हो गाए अब और उसके साथ आप देखेंगे जो 12,200 की फ पहले हो सब्सक्राइब कर देखेंगे कि आप पॉसितिव बाय से करें कोई भी टिप्स मिलता इंटरे में तो लॉंग कर के चले बिल्कुल असनेहा साथी स्टॉक स्पेसिफिक खरीदारी या बिक्वाली की सिलह कहां पर रहेगी स्टॉक स्टॉक स्पेसिफिक अशिन पेन काउंटर आप देखियें तो कल काफी अच्छी मुव दिखी है इस टॉक अगर आप ओवराल डेटा ओवराल चार्ज ट्रक्चर उसका लेखे तो थोड़ा कॉल्डेशन दिखा था अब उसमें फ्रेश बाइंग आते हुए दिखरी है तो यह काउंटर में हम लॉंग करने क सला देंगे 1790-1800 के रेंज में आप लॉंग करें 1880 का टागेट रहेगा और स्टॉप लॉस 1747 का रहेगा जी बिल्कुल से हाँ शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए सवालों के जवाब देने के लिए हमाई साथ जोने के लिए तो गिरावट में खरीदारी के मौके बाजा 1880 के लक्षको ध्यान में रखें 1747 का यहां पर एक स्टॉप लॉस लगाना होगा तरब बात करते हैं FIR की यानि की FIR इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट्स की हमारे इस खास सेग्मेंट FIR में हम आपको बताते हैं कि ब्रोकरज हाउस की नजब किन शेयर्स पर हैं और यह बताने के लिए हमारे साथ जुड़ रही हमारी रिसर्च अनलिस्ट शिष्टी शर्मा शिष्टी गुड मॉर्निंग बताएं गुड मॉर्निंग मांसी आज शुरुवात करते हैं हम BHEL से जहां पे Morgan Stanley की रिपोर्ट आई है इन्होंने अपना लक्ष घटाया है अंडर वेट रेटिंग अपनी बरकरार रखी है बद लक्ष 46 से घटाके उन्होंने 37 के दे दिये हैं उनका माना है कि कमजोर माक्रो आउट बता रहे हैं अंडर परफॉर्म रेटिंग दी है उन्होंने और बिस्किट काटगरी में ग्रोथ में धीमेपन के चलते यहां पे वो नेगिटिव आउटलुक बना के चल रहे हैं सन फार्मा पे जो उनकी हलो लिकाई थी उसको लेकर जो आपतियां जारी की गई थी आज उ उन्होंने ओवरवेट रेटिंग बरकरार रखते वे लक्ष 700 के दिये हैं मुश्किल महौल के चलते जो है ग्रोथ में एक सुधार की उमीद कर रहे हैं और चौती धिमाही में कंपनी अपना काफी सारा कर्स कम करते वे नजर आएगी जिसको लेकर वो पॉजिटिव आउट बताने के लिए हमारे साथ SMC Global की वंदिना भारती जुड़ गई हैं वंदिना गुड मॉर्निंग स्वागत आपका जी बिजनस पर सबसे पहले तो आज एनरजी पैक पर ही आपका नजरिया जानना चाहेंगे और क्रूड के साथ ही नाच्रल गैस पर भी आज अपनी राए जी गुड मॉर्निंग मार्टी जिस पर यह मुवम्मेंट बन गई है मुझे लग रहा है कि यहां पर थोड़ा सा प्रेशर हो सकता है नजरी पैक में और इंपीश्मेंट में वो प्रूव हुए हैं ट्रॉम्प और जो डेटा है वो भी थोड़ा से लिगटेवारा तो इसमें जिसकी वज़े से दिमांज ठूरा से यहां पे कम हो रहा है तो मेरे कहां से लोली यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर देख रही है और अगर कोई रन नीती बनाने हैं तो क्या किया जाए जी मांसी कल तो बहुत अच्छी मुवमेंट आई थी निकल में और चौबिस रुपे तक का उच्छाल था मुझे लग रहा है कि आज तोवार पेस के साथ लेकिन निकल में आज पर से थोड़ी सी बाइंग देखने को मिलेगी और इंवेंटरी जो है वो तोड़ी सी कम वो आते वे देख सकते हैं बिल्कुल वंधना साथ ही ट्रेड डील से जुड़ए डेवलपमेंट्स अब क्या होने हैं इसे ध्यान में रखते हुए सोने चांदी में अगर बात करें तो एक स्थिर कारुबार देखने को मला इस पर आपकी राए क्या होगी बिल्कुल से इमान सी और आप में देखा होगा कि इसकी वज़े से सुना 18,100 तो पर जाने में थोड़ी से यहां पर मुश्किल हो रही है और खासकर डॉलर इंडिक्स पर हम लोगों ने एक रिवाइवल आते वे देखा है मेरे ख्यास से यहां पर गोल में बहुत साथा मोमेंट नहीं होगी गोल में मुझे लग रहा है 18,200 तक 225 तक की खंपाव आते वे देख सकते हैं मुझे लग रहा है कि सिल्वर में यहां पर एक बाइंग जो है वो इनिशियेट की जा सकती है वो भी स्माल प्रॉफिट पे लिए 44,000 आजवा पर भी अगर हम बाई करते हैं तो मुझे लग रहा है 43,000 रेख्वा का 1500 तक का जो टागेट है वो आ सकता है और इसके लिए स्टॉपर लगाना होगा यहां पर 44,650 का इसे 650 समझें वंदना शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए सुबह सुबह समय देने के लिए और हमाई साथ चुड़ने के लिए चले आने वाले दिनों में मुबाइल बिल आपकी जेब पर और भारी पढ़ने वाला है जी हां पिछले दिनों ही कंपनियों ने मुबाइल टारिफ में 25 से 40 प्रतिशवत तक की बढ़ोतरी की थी लेकिन इतने से ही कंपनियों की नुकसान की भरपाई नहीं हो रही है जो मैक झा Fazald, बूज को सुछ थे या जौनाथन धर मेरा झान सलिट जैवर में है नित जो का यौनाद की और साथ जाले में ऑयू और եन हाफ बूर हो ख सफ्तार हा बार पू रसे पीड़ हिंड ड्यूर हमा किमानी ओ डूर तर और मोन का को डिंड को ट्रकाव één क और इसे के साथ पार ब्रेकफस्ट में फिलहाल इतना ही मुझे दीजे इजास